तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम क्विक स्टाइल से बनने वाले wafer यानी कि Chips जो बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आते हैं। ये आप बिल्कुल झटपट बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा झंझट भी नहीं है, आलू को उबालना भी नहीं है और ना ही उसको धूप लगानी है, लेकिन फिर भी ये इतने क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए इसको बनाना हम जल्दी से शुरू कर लेते हैं। और इस रेसिपी को अगर आपको पसंद आती है, मेरे चैनल ज़रूर subscribe कर लेना और रेसिपी को लाइक भी कर देना। तो इस रेसिपी के लिए हमने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं, उसको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसके बाद मैं इसका छिलका उतार देती हूँ। तो आप चाहें तो यहाँ पे छिलके के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है ना कि छिलके के साथ अगर आप इसके स्लाइसेस करेंगे तो जो है अच्छे से क्रिस्पीनेस नहीं आ पाती है, इसीलिए हम यहाँ पे पहले छिलका उतार देते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे आलू का छिलका उतार दिया है। अब मेरे पास कुछ इस तरीके से स्लाइसर है, आप चाहें तो मार्केट से किसी भी तरीके का स्लाइसर ले सकते हैं या आपके पास ओल्ड पुराना रखा हो उस तरीका का भी ले लें। और अब मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से ज़िगज़ैग वाला शेप देने वाली हूँ, क्योंकि ये शेप बहुत अच्छी लगती है, इसीलिए मैंने यहाँ पे ज़िगज़ैग वाली शेप से इसको इस तरीके से स्लाइस कर रही हूँ। तो ये देखिए इसकी थिकनेस कुछ इस तरीके की होनी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा मोटी ना हो, बहुत ज़्यादा पतली भी ना हो, ठीक ठीक सी इसकी थिकनेस होनी चाहिए। और इस तरीके से आपको सारे ही आलू की स्लाइसेस कर देनी है। जब इन चारों आलू की स्लाइसेस हो जाएंगी तो ये देखिए यहाँ पे रेडी हो गया है ये। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इन आलूओं को उबालेंगे नहीं और ना ही हम धूप लगाएंगे। हमने यहाँ पे एक प्लेन कपड़ा लेना है और उसके ऊपर ये बिछा लेने हैं और आलू का जितना भी स्टार्च होता है ना ये, ये सब निकल जाना चाहिए। मतलब ये जो हल्के हल्के से गीले गीले लग रहे हैं ना आलू, ये नहीं होने चाहिए। इसके लिए कॉटन के कपड़े से मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया, मतलब अब इसमें कोई भी पानी नहीं है, ये अच्छे से सूख गया है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप डैब डैब करके इसको सुखा लें। और अब आप देखेंगे कि यहाँ पे आलू के Chips एकदम सूख गया है, बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ी हमें धूप लगाने की। और अब हम इसे डायरेक्टली यहाँ पे गरम तेल में डाल देते हैं पकने के लिए। तो यहाँ पे मैंने aloo ke Chips कुछ इस तरीके से डाल दिए हैं। थोड़े-थोड़े बैचेस में आप यहाँ पे डाल के पकाइए तो आलू का Chips बहुत ज़्यादा करारा बनता है। तो बस यहाँ पे मैं एक तरफ से जब पकना लग जाएगा तब मैं इसको थोड़ा चला लेती हूँ। तो इसको अब हमें अलटते पलटते ही पकाना है जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी फ्राई नहीं हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए लगभग तीन से चार मिनट हो चुका है और मैं इसको अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा ना दोस्तों, तो ये अपने आप ही कड़क जैसा हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो बस इनको अब मैं इस तरीके से छान के निकाल लेती हूँ। ध्यान रखें इसको छान के आप किसी हवादार वाली जगह पे रखें या किसी छन्नी में निकाल के छानें। अब हम वापस से तेल गरम करते हैं तेज़, और उसके बाद बाकी के भी हम यहाँ पे Chips फ्राई कर लेते हैं। तो बिल्कुल इसी तरीके से बाकी के Chips भी फ्राई होंगे और एक एक Chips, ये मेरी गारंटी है कि एक एक Chips आपका बिल्कुल खस्ता करारा वाला होगा, जैसे मार्केट में होता है ना बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी, बिल्कुल उसी तरीके से ये Chips निकलेगा।
तो बस दोस्तों, ये टेक्निक यही होती है कि जो इसका स्टार्च है वो निकल जाना चाहिए, उसके बाद ये आलू बहुत ज़्यादा क्रिस्पी फ्राई होते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे सारे ये आलू अच्छे से फ्राई कर लिए हैं और ये Chips हमारे रेडी हो गए हैं। आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं 10 से 15 दिन के लिए, एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तो महीने भर तक के लिए स्टोर हो जाता है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा क्रिस्पी है, एकदम से बिल्कुल ना चूरा हो गया जो तोड़ते के साथ ही। तो दोस्तों ये अभी बिल्कुल प्लेन वाले aloo ke Chips हैं। आप चाहें तो इस पर सेंधा नमक डाल के इसको व्रत वाले बना सकते हैं या फिर नॉर्मल नमक से आप इसको सीजनिंग कर सकते हैं, तो ये सॉल्टेड हो जाएंगे। बाज़ार में पुदीना का फ्लेवर भी आता है, तो यहाँ पे आप जो सूखा हुआ पुदीना होता है जैसे हम बना के रख लेते हैं, वो अगर आप इसमें डाल देंगे तो पुदीने वाला फ्लेवर भी आ जाएगा। और साथ ही साथ अगर लाल मिर्च डाल देंगे तो ये मसाले वाले Chips हमारे तैयार हो गए। तो बस मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हमारे ये Chips करारे करारे रेडी हो गए, बिल्कुल वही वाले जो मार्केट में मिलते हैं, पैकेट में मिलते हैं, वो हमने घर पे झटपट बना लिया मिनटों में। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए और चैनल भी ज़रूर subscribe कर लेना।